Common counselling एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन, कब से Start होगी, इसके रूलिंग क्या होंगे, स्टेट्स की 85 सीट्स में क्या किसी कैंडिडेट को नुकसान होगा, किसको फायदा होगा, किसको नुकसान होगा और ये कब से शुरू होगी, ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन अभी बना हुआ है। लेकिन अभी इसके रूलिंग के बारे में, रूल्स के बारे में डीजीएचएस ने सभी स्टेट्स को एक लेटर लिखा है और उसमें रूल्स भी बताए गए हैं, साथ-साथ उनसे कमेंट्स भी मांगे हैं कि इनमें आपकी क्या राय है। तो स्टेट्स द्वारा ये राय दी भी जा चुकी है और ये कमेंट्स पहले भी मांगे गए थे स्टेट से जब कॉमन Counselling का ड्राफ्ट तैयार किया गया था, यानी मई मंथ में भी सभी स्टेट से ये रूल मांगे गए थे, आ, ये कमेंट्स मांगे गए थे और अभी भी ये 14-15 जून को डीजीएचएस द्वारा सभी स्टेट से ये कमेंट्स मांगे गए हैं और उनको रूल भी बताया है। अभी ये क्या-क्या रूल हैं, कैसे कैसे होगी, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। इस वीडियो में जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो ये है कि जो कॉमन Counselling होगी उसके क्या रूल्स हैं, यानी कि डीजीएचएस ने स्टेट्स को क्या-क्या रूल बताए हैं। हालांकि वो लेटर तो कॉन्फिडेंशियल होता है, वो सभी स्टेट के नाम होता है, तो वो हम यहाँ शो नहीं कर सकते, लेकिन उसका जो कंक्लूजन है वो मैं आपको बता देता हूं, उसको एक सिंपल लैंग्वेज में समझा देता हूं, सिंपल लैंग्वेज में कि क्या-क्या स्टेट्स के लिए डीजीएचएस ने कहा है, क्या रूल्स बताए हैं और क्या कमेंट्स के लिए बताया है उनको। इसके बाद में प्रोसीजर के बारे में भी बात करेंगे कि कॉमन Counselling का क्या प्रोसीजर रहेगा, किस स्टूडेंट को लॉस रहेगा और किस स्टूडेंट को प्रॉफिट रहेगा। जाहिर सी बात है कि कोई भी अगर नई चीज इंप्लीमेंट होती है तो किसी ना किसी को नुकसान तो होता ही है, फायदा होता है, लेकिन किसी ना किसी को नुकसान भी होता है और इससे भी नुकसान होगा। वो कैसे होगा ये मैं आपको इस वीडियो में ब्रीफली बताऊंगा और ये कब से Start होने वाली है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जब कॉमन Counselling होगी तो उसका एक ही जगह registration होगा। ज्यादातर संभावना यही है कि MCC ही ये कॉमन Counselling करवाएगी, लेकिन चाहे नाम कोई भी हो, MCC हो या कोई और बॉडी का कोई नाम दे दिया गया हो, वो Counselling करवाए, लेकिन प्रोसीजर सेम ही रहेगा। जो MCC Counselling करवा रही है वही प्रोसीजर रहेगा, यानी कि Counselling के लिए कोई भी अथॉरिटी रहे, MCC रहे या फिर डीजीएचएस किसी अदर बॉडीज को यहां नॉमिनेट करे, रूल्स जो मैं बताऊंगा वही रहने वाले हैं यहां पर जो डीजीएचएस ने स्टेट्स को बताए। तो registration का प्रोसेस सेम वैसा ही है। पहले MCC पर भी registration करना होता था, MCC की वेबसाइट पर, और स्टेट में भी registration करना होता था, लेकिन अभी एक ही जगह आपको registration करना है, एक ही जगह सिक्योरिटी मनी देनी है, एक ही जगह registration fees देनी है, वो है MCC की वेबसाइट पर या किसी अन्य बॉडी जो भी नॉमिनेट होगी उसके ऊपर। तो registration का जो प्रोसेस है वो सेम ही रहेगा पहले जो MCC का हुआ करता था।
अब जो MCC Counselling करवाता था, पहले डीयू कोटा की भी करवाता था वो, और इसमें JIPMER की भी जो डोमिसाइल है JIPMER के उनका भी करवाता था, और ऑल इंडिया और ओपन ESIC सभी का MCC द्वारा Counselling करवाया जाता था। लेकिन जो उनके डोमिसाइल्ड हैं, जैसे कि डीयू का है, JIPMER का है, उनसे जो फिल करवाई जाती थी डिटेल्स, वो उनसे क्लास ट्वेल्थ की और डोमिसाइल डिटेल्स फिल करवाई जाती थी। तो ये डिटेल्स अब की बार भी करवाई जाएगी, यानी कॉमन Counselling में भी ये करवाई जाएगी। कहने का मतलब ये है कि आप जिस स्टेट के लिए डोमिसाइल, जिस स्टेट की डोमिसाइल रखते हैं, उस स्टेट की यहाँ आपको 85 परसेंट सीट्स मिलेंगी। यहाँ 85 परसेंट सीट्स के लिए आप यहाँ पर एलिजिबल होंगे। तो यहाँ पर आपसे आपका डोमिसाइल स्टेट पूछ लिया जाएगा, उसकी डिटेल यहाँ फिल करवा ली जाएगी। तो उसमें आप एक तो ओपन seat के लिए एलिजिबल हैं और एक ऑल इंडिया 15 परसेंट के लिए एलिजिबल हैं, और आप अपने स्टेट के 85 परसेंट seat जो government के लिए है उसके लिए भी एलिजिबल है। तो यहाँ MCC द्वारा यहाँ ये आपसे फिल करवा लिया जाएगा कि आपकी डोमिसाइल क्या है, आप किस स्टेट के लिए एलिजिबल हैं, और उसकी 85 परसेंट seat आपको अलॉट की जाएगी मेरिट के अकॉर्डिंग। यहाँ पर एक ऑप्शन दिया जाएगा कि all india quota, आर्म, तो यहाँ पर स्टेट का भी एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा कि आप क्या state quota के लिए भी Counselling करवाना चाह रहे हैं। तो state quota के लिए Counselling करवाना चाह रहे हैं तो जिसके लिए आप एलिजिबल हैं वहां के लिए आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये इसके बाद में ये चॉइस फिलिंग कैसे होगा, फिर ये भी एक कंफ्यूजन है। तो आप जैसे ही registration करेंगे, अभी जैसे कि डीयू कोटा का, JIPMER का registration होता है, ऑल इंडिया का registration होता है, इसी प्रकार का आप इसमें स्टेट का भी आपका यहाँ पर ही registration हो जाएगा। सभी स्टेट्स में आपको registration करने की जरूरत नहीं है, यहाँ एक ही जगह registration हो जाएगा। Registration करने के बाद आप चॉइस फिल करेंगे। अभी एग्जिस्टिंग सिस्टम में क्या है, इसमें क्या है कि जैसे यहाँ एक कॉलेज आ रही है जोधपुर, जोधपुर का यहाँ all india quota दिखा रहा है। उसके बाद इसके नीचे यहाँ पर जो all india quota दिखा रहा है वहां पर यहाँ आपको state quota और दिखाएगा, यहाँ पर आपको state quota और दिखाएगा। यहाँ state quota जैसे all india quota है उसी के नीचे वही कॉलेज में जैसे यहाँ all india quota है तो यहाँ state quota दिखाएगा सेम कॉलेज के नाम से। तो आप जिस स्टेट के लिए एलिजिबल हैं उसी स्टेट की यहाँ पर कॉलेज दिखाई देगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप राजस्थान स्टेट के रहने वाले हैं तो राजस्थान स्टेट में जो जोधपुर की कॉलेज है वो आपको दो जगह दिखाई देगी। एक तो all india quota में आप इसके लिए एलिजिबल हैं 15 परसेंट के लिए, इसमें आप भी एलिजिबल हैं और अदर स्टेट कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं। और अगर आप राजस्थान के रहने वाले हैं तो यहाँ ये सेम कॉलेज इसी के नीचे, इसी के नीचे जोधपुर, यहाँ state quota लिखा हुआ मिलेगा यहाँ, तो आप state quota भी यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो एक कैंडिडेट यहाँ दो कोटा सेलेक्ट कर सकता है, all india quota भी सेलेक्ट कर सकता है और state quota भी, वो जिस स्टेट का रहने वाला है। तो राजस्थान स्टेट का है उसको state quota सिर्फ राजस्थान के रहने वाले कैंडिडेट्स के लिए ही जोधपुर का दिखाई देगा। जो यूपी हैं, गुजरात के कैंडिडेट हैं, उनको state quota में ये जोधपुर की कॉलेज दिखाई नहीं देगी, उनको उनके स्टेट की कॉलेज दिखाई देगी। जो यूपी का रहने वाला है उसको लखनऊ की दो कोटा की कॉलेज दिखाई देगी, एक all india quota और दूसरा state quota. जो गुजरात का है सूरत की कॉलेज, उसको दो जगह दिखाई देगी, एक all india quota और state quota. लेकिन जो सूरत की कॉलेज है अदर स्टेट कैंडिडेट को all india quota में ही दिखाई देगी। AIIMS ओपन कोटा में आता है, JIPMER की ओपन कोटा की सीट्स हैं, वो सारी की सारी आपको ओपन कोटा में दिखाई देंगी, तो आप उसमें ओपन कोटा में फिल कर सकते हैं। मैंने यहां पर बताया कि आप 15% के लिए एलिजिबल हैं और state quota के लिए भी आपको चॉइस फिल यहां से ही करनी है। state quota के लिए भी चॉइसें एक जगह से ही करनी है। आपको यहां दो कोटा शो होंगे, वो आपके डोमिसाइल के अकॉर्डिंग शो होंगे। आप जिस 85% स्टेट की डोमिसाइल रखते हैं, जिस स्टेट की डोमिसाइल रखते हैं, उस स्टेट के ही कॉलेज आपको state quota के लिए दिखाई देंगे, यहां शो होंगे, तभी आप उनको फिल कर सकते हैं। मान लो यहां पर कोई स्टेट, कोई यूपी का कैंडिडेट है, कोई कैंडिडेट यूपी का है, तो उसको राजस्थान की कॉलेजें ऑल इंडिया की तो दिखाई देंगी, लेकिन state quota की दिखाई नहीं देंगी, चाहे वो government हो या फिर ESIC की कॉलेज हो, ओपन कोटा की सभी को दिखाई देंगी। तो मैं सोचता हूं ये इस बात को आप समझ गए होंगे कि चॉइस फिलिंग के दौरान किसी भी कैंडिडेट को कोई लॉस नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि 85% state quota के लिए अदर कैंडिडेट भी एलिजिबल होंगे। 85% state quota के लिए उसी स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे, उन्हीं को वो कॉलेज शो होगी। तो ये तो हो गया चॉइस फिलिंग की बात कि कैसे कैसे ये चॉइस फिलिंग के दौरान आपको कॉलेज शो होंगी। अब हम बात करते हैं आगे कि इसके क्या-क्या रूल्स हैं जो स्टेट को दिए हैं डीजीएचएस ने, कैसे कैसे ये Counselling होगी। तो सारे रूल्स मैं आपको यहां पर बता देता हूं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। All India quota, state, AYUSH, veterinary सभी के लिए ये बुक अवेलेबल है। और इसमें सबसे बढ़िया बात यह है कि इसमें चॉइस लिस्ट दे रखी है 2023 के लिए, उसकी मदद से आप चॉइस फिल कर सकते हैं और अपना ड्रीम कॉलेज ले सकते हैं। इसमें 4 साल की कट ऑफ दी गई है, जिसके अकॉर्डिंग आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी कॉलेज कहां पर मिल सकती है। बॉन्ड्स की डिटेल दे रखी है, अदर प्रोसेस दे रखा है। इसके अलावा जो स्टेट की बुक है उसमें भी ये सारी फैसिलिटी दे रखी है और स्टेट वाइज Counselling प्रोसेस दे रखा है, कैसे कैसे ये Counselling प्रोसेस होगा। इसके बाद में ओपन स्टेट्स, जिनके जो private कॉलेजेस हैं वो ओपन स्टेट्स, यहां पर आपको उसकी कट ऑफ वगैरह और सीट्स वगैरह, fees वगैरह के बारे में इसमें जानकारी दी गई। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। जैसे ही आप ये बुक डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। अब बात करेंगे रूल्स की, जो रूल्स से लेटर में दिए गए हैं, डीजीएचएस ने लेटर दिया है सभी स्टेट्स को, उसमें ये जो 6 पॉइंट्स हैं ये मेन है, वही पॉइंट्स इसको दिखाया गया है। मैं यहां पर सिंपल लैंग्वेज में वो पॉइंट्स बता देता हूं। पहला पॉइंट है, एक ही पोर्टल पर एक ही Counselling होगी। मतलब ये मैं बता चुका हूं कि स्टेट की Counselling और ऑल इंडिया की Counselling एक ही जगह होगी।
यानी कि उसकी MCC करवा सकती है। 15 परसेंट seat के लिए, ओपन seat के लिए और state quota 85 परसेंट के लिए, चाहे government कॉलेज हो, चाहे private कॉलेज हो, चाहे Deemed University हो, ESIC हो, जो भी हो, एक ही जगह Counseling होगी, स्टेट Counseling नहीं होगी। इससे स्टूडेंट को काफी फायदा होगा। अब ये जो 85 परसेंट और 15 परसेंट Counseling होगी, इसका जो मैं चॉइस फिलिंग का प्रोसीजर बता दिया है मैंने, तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि ये किस प्रकार से Counseling होगी, यानी कि एक ही जगह सभी कॉलेज आपको शो होंगी इसमें। अब जो चॉइस फिलिंग का इसमें प्रोसीजर रहेगा, अभी क्या होता है, आपको MCC की अगर बात करें या स्टेट्स की भी बात करें तो हर एक स्टेट में अलग-अलग चॉइसें आपको फिल करनी पड़ती हैं। एक दो स्टेट्स हैं जहां पर एक ही बार चॉइस फिल होती है, लेकिन काफी सारे स्टेट्स हैं या MCC की बात करें तो आपको हर एक राउंड में चॉइस फिल करनी होगी। लेकिन अभी जो चॉइस फिलिंग होगा इस प्रोसीजर के अंदर वो सिर्फ एक ही बार होगा, यानी कि first round के टाइम में ही होगा ये चॉइस फिलिंग। जो भी seat इंक्रीज होंगी वो first round से पहले पहले इंक्रीज हो जाएंगी। second राउंड या mop up राउंड में कोई seat इंक्रीज नहीं होगी, क्योंकि जब आपसे चॉइस एक बार ली जा रही है तो फिर seat इंक्रीज होने का आगे कोई मतलब भी नहीं निकलता है। तो फर्स्ट टाइम में ही चॉइस ली जाएगी। ये महाराष्ट्र स्टेट में हुआ करता था पहले, हालांकि महाराष्ट्र स्टेट ने भी पिछले साल रूल्स बदली कर दिए हैं। एमपी में भी ऐसा होता था कि फर्स्ट और second first round में ही चॉइस ली जाती थी, बाद में आगे चॉइस नहीं ली जाती थी। रिपोर्टिंग सिस्टम, रिपोर्टिंग सिस्टम ये होगा कि अभी जो जिस प्रकार से किया जा रहा है, पॉसिबिलिटी है फर्स्ट और second राउंड वर्चुअल रिपोर्टिंग होगी। पहले ऐसा होता था first round में seat अलॉट होगी, कॉलेज में जाओ, वहां ज्वाइन करो, fees डिपॉजिट करो, फिर second राउंड के चॉइस फिल करो, चॉइस फिल करने के बाद अपग्रेड हो जाती है तो first round की कॉलेज में फिर से जाओ, वहां से डॉक्यूमेंट्स लो और नई कॉलेज में आओ। एक बहुत बड़ा चक्कर लगता था स्टूडेंट को, बहुत बड़ा पैसा इसमें खर्च हो जाता था। तो अभी जो रिपोर्टिंग होगी वो वर्चुअल रिपोर्टिंग होगी, मतलब सॉफ्टवेयर के अंदर ही आपको रिपोर्ट करना है, वहीं आपको fees डिपॉजिट करना है, वहीं आपको डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने हैं। ये सारा सिस्टम आपको फर्स्ट और second राउंड में वर्चुअल रिपोर्टिंग होगी और mop up राउंड होगा वो फिजिकल रिपोर्टिंग होगी। mop up राउंड में फिजिकल रिपोर्टिंग का मतलब तब जाके आपको कॉलेज में वो seat ले लेनी है, seat पर रिपोर्ट कर देना है mop up राउंड में, और mop up राउंड में जब आप seat पर रिपोर्ट कर देंगे तो फाइनल हो जाएगा। ऐसा ही डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी ऑनलाइन होगा। अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाती है, कॉलेज अलॉट होने से पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं होगा, जब कॉलेज अलॉट हो जाएगी तो फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और आप fees के साथ साथ डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करेंगे और वो डॉक्यूमेंट्स कॉलेज द्वारा एक बार चेक किए जाएंगे और फिर आपका admission कंफर्म हो जाएगा। अपग्रेडेशन का सिस्टम अभी ऐसा होता है कि second राउंड तक ही seat अपग्रेड होती है, first round के बाद second राउंड तक seat अपग्रेड हो जाती है, mop up में seat अपग्रेड नहीं होती। जब इसमें एक ही बार चॉइस फिलिंग ली जाएगी तो इसमें अपग्रेडेशन का जो सिस्टम है mop up राउंड तक रखा जाएगा। mop up राउंड तक रखने का मतलब यह है कि किसी कैंडिडेट को first round में seat मिली, second राउंड में उसकी कोई चॉइस नहीं ली जाएँगी, वो अपग्रेड का ऑप्शन दे सकता है। अगर ऊपर seat खाली रही उसकी मेरिट से ऊपर तो उसकी seat अपग्रेड हो जाएगी, अगर खाली नहीं रही तो सेम seat उसके लिए मिलेगी। और इसके बाद में अगर second राउंड में भी ऐसा रहा, seat खाली मिली तो second में अपग्रेड, नहीं तो mop up में भी अपग्रेड हो जाएगी। और mop up में अपग्रेड होने के बाद में रिपोर्ट करना है, उसके बाद में stray vacancy round में seat वैकेंट रही तो ये कंडक्ट होने के बाद में इसमें कोई भी अपग्रेडेशन नहीं होगा। फिर इसमें रूल अलग से अगर वो बनाते हैं, कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट करते हैं, जो seat वैकेंट रह जाते हैं उसका प्रोसीजर रहेगा तो ऑनलाइन, लेकिन वो आ, ये आगे किस प्रकार से रखा जाता है इसमें आ, मेरे ख्याल से जो एग्जिस्टिंग सिस्टम चल रहा है stray vacancy round के लिए ऐसा ही होना चाहिए इसमें, लेकिन mop up राउंड तक के रूल्स ये चेंज हो जाएँगे। अब private कॉलेज और Deemed University के लिए Counselling, अभी Deemed University की Counselling 100% seat के लिए MCC करवाता है और 100% seat के लिए स्टेट करवाता है private कॉलेजेस की। अभी ये सारा का सारा एक ही पोर्टल पर होगा, तो ये जो seat शेयरिंग का सिस्टम है ये कॉलेज seat शेयर करेंगे MCC को, और एक सॉफ्टवेयर में ये MCC द्वारा सॉफ्टवेयर बनाया जाएगा जिसमें seat शेयरिंग होगी। जो private के रूल्स हैं वो तो मेरे ख्याल से ऐसे रहेंगे ही, जैसे कर्नाटका में रूल हैं, कुछ सीटें government की हैं और कुछ सीटें ओपन की हैं, तो वो ओपन वाली शेयर करेंगे और government की डोमिसाइल के लिए वो शेयर करेंगे। शेयर तो वहीं करनी है हंड्रेड परसेंट, लेकिन जो government की seat के लिए जो कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट एलिजिबल है government seat के लिए, वहां के डोमिसाइल है, तो वो जैसे कि पंद्रह पंद्रह परसेंट seat मान लो या एटी फाइव परसेंट seat मान लो, तो वहां एटी फाइव परसेंट seat अगर government कैंडिडेट के लिए है तो Karnataka state eighty five percent private की seat अपने स्टेट के कैंडिडेट के लिए रखेगा डोमिसाइल के लिए, और पंद्रह परसेंट seat ओपन रखेगा। तो इस प्रकार का ये Counselling होगा private कॉलेजेस के लिए सभी स्टेट्स के लिए। हालांकि जो लेटर दिया है उसमें ये लिखा गया है कि सभी स्टेट्स के लिए ओपन रहेंगी वो, लेकिन हम मान रहे हैं कि जो स्टेट अपने स्टेट में private कॉलेज में government कोटा देते हैं, हो सकता है वो government कोटा अपने स्टेट के लिए रखेंगे और जो बाकी ओपन seat है वो सभी के लिए ओपन रहेंगी। तो इस प्रकार से ये Counselling रूल से डीजीएचएस ने सभी स्टेट्स को दिए हैं, तो इस प्रकार से ये Counselling हो सकती है इसकी। अब लॉस और प्रॉफिट की बात करें, देखो प्रॉफिट सबसे ज्यादा स्टूडेंट को होगा, लेकिन लॉस भी होगा कम स्टूडेंट को, कम स्टूडेंट को, सबसे कम स्टूडेंट को लॉस भी होगा। अब प्रॉफिट तो कैसे होगा? प्रॉफिट के लिए तो हमने देखा है कि आपने एक ही जगह एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको Counselling करवानी है, तो ये तो ये फायदा है। एक तो आपकी Counselling एक ही प्लेटफॉर्म पर हो जाएगी, जगह जगह आपको registration नहीं करना पड़ेगा। दूसरी बात, इसमें mop up तक अपग्रेडेशन होगा, आपको बार बार चॉइस फिल नहीं करनी पड़ेगी, first round में ही आप चॉइस फिल कर देंगे। तीसरा फायदा यह है आपको सिक्योरिटी मनी हर एक स्टेट की जगह जगह नहीं करनी पड़ेगी। चौथा फायदा यह है कि आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर फोकस रखना है, आ, बाकी जो state quota है उस पर फोकस रखने की आवश्यकता नहीं है। तो ये काफी सारे प्रॉफिट होंगे स्टूडेंट को। अब लॉस किन किन स्टूडेंट को होगा? तो पहले कैसे होता था, पहले ऐसे होता था कि स्टूडेंट कभी स्टेट में भागते थे, कभी MCC की तरफ में भागते थे, और second राउंड के बाद स्टूडेंट में एक डर लग जाता था कि हमें seat नहीं मिलेगी, तो वो bds की तरफ ले लेते थे और private कॉलेजेस में admission ले लेते थे, तो बीच से स्टूडेंट निकल जाते थे, private कॉलेज में निकल जाते थे या कोई bds ले लेता था या फिर अदर कोर्सेज में निकल जाते थे। तो निकलने से नीचे वाले स्टूडेंट्स की stray vacancy round तक पॉसिबिलिटी बन जाती थी पहले, लेकिन अभी वो पॉसिबिलिटी उन कैंडिडेट्स की नहीं मिलेगी।
सुबह के ग्यारह बजे।
जो नीचे वाले कैंडिडेट्स की पॉसिबिलिटी बनती थी वो नहीं मिलेगी, तो उन कैंडिडेट्स को लॉस होगा। लेकिन उनके ऊपर वाले जो कैंडिडेट मैंने बताया जो डर के bds में admission ले लेते थे, स्टेट के private में admission ले लेते हैं, उनके लिए ये काफी प्रॉफिट होगा क्योंकि उनको seat मिल जाएगी। और इसमें फर्स्ट और second राउंड में ही ज्यादातर सीटें क्लोज हो जाएंगी। स्टूडेंट को पहले ही पता लग जाएगा first round में, क्योंकि इसमें छोड़ने वाला कोई ऑप्शन तो रहेगा नहीं, क्योंकि एक ही seat एक ही कैंडिडेट को अलॉट होगी, चाहे वो ऑल इंडिया की अलॉट हो रही है उसको या state quota की। तो जब एक स्टूडेंट को एक ही seat अलॉट होगी तो वो first round में ही अलॉट हो जाएगी, या ज्यादा से ज्यादा किसी ने seat छोड़ दी, नीचे वाली कॉलेज की seat ले ली या कुछ भी किया, तो वो एक आध seat खाली हो जाएंगी, लेकिन बहुत कम सीटें वैकेंट होके आएंगी second राउंड में। ज्यादातर सीटें first round में ही फिल हो जाएंगी, क्योंकि महाराष्ट्र एमपी की तरह तो है नहीं इसमें कि आपका अगर ऑल इंडिया में हो गया तो वो seat वैकेंट हो गई, नीचे वाले कैंडिडेट्स को मिल गई। वहां तो सिर्फ जब Counselling एक ही है तो स्टूडेंट seat कौन सी छोड़ेगा, स्टूडेंट तो seat छोड़ेगा ही नहीं first round के बाद में। उसके अपग्रेड का चांस तो तब बनता है जब ऊपर वाले कैंडिडेट seat छोड़ेंगे और एक ही बार चॉइस फिल होगी। तो ये फायदा भी है स्टूडेंट को। और जो जिन स्टूडेंट को जो भूले भटके हैं, स्ट्रे वैकेंसी में seat मिलती थी, उन स्टूडेंट को जो कुछ एक ही स्टूडेंट होते थे उनको seat नहीं मिलेगी। अब बात करें कि ये कॉमन जो Counselling है क्या इस साल से लागू होगी, तो मैं आपको क्लियर कट बता दूं, इस साल से इस कॉमन Counselling लागू होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। इसका कारण यह है, state quota के फॉर्म फिल हो चुके हैं, यानी कि केरला स्टेट के फॉर्म फिल हो चुके हैं, और आज तमिलनाडु स्टेट का भी नोटिफिकेशन आ गया है स्टेट Counselling के लिए। तो 2023 में ऐसी कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है कि ये कॉमन Counselling इस बार करवाई जाए, क्योंकि संकेत इस प्रकार से मिल रहे हैं, state quota के registration ऑलरेडी हो चुके हैं। और दूसरी बात यह है कि इसके लिए एक सॉफ्टवेयर तैयार करना पड़ेगा MCC को, उस सॉफ्टवेयर के अंदर सारी स्टेट की एलिजिबिलिटी फीड करनी पड़ेगी, कौन सा स्टूडेंट किस स्टेट की एलिजिबिलिटी रखता है, वो सारा का सारा इतना लंबा काम है, इतने दिन में नहीं हो सकता, क्योंकि थर्टी फर्स्ट अगस्त के लिए एक डेडलाइन दी गई है कि इस साल MBBS admission थर्टी अगस्त तक कंप्लीट हो जाएंगे, तो इतने कम समय में ये हो पाना नामुमकिन है। तो मेरी जो राय है वह यही है कि इस बार कॉमन Counselling किसी भी हालत में नहीं हो सकती। जो पिछले साल सिस्टम था वही सिस्टम इस बार रहने की पॉसिबिलिटी है। रीजन मैंने आपको बता दिया है। अब बात करेंगे हम बुक्स के बारे में, बुक्स का मतलब ये है कि मैं हर वीडियो में बुक के बारे में इसलिए बताता हूं कि इतनी मेहनत से ये बुक बनाई गई है तो आपको इसके बारे में फायदा मिल सके। फैसिलिटी क्या है इसमें ये मैंने आपको ऊपर बता दिया है। ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी और जिन स्टूडेंट्स ने इसको डाउनलोड किया है उन स्टूडेंट्स के लिए काफी हेल्पफुल रही है ये। तो ये जानकारी थी जो मैंने आपको दी है वो कॉमन Counselling के बारे में दी है, सारी पॉसिबिलिटी सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। और जो मैंने बात बताई है वो बिल्कुल ऑथेंटिक है, क्योंकि आप जो हमारे पुराने व्यूअर्स हैं वो इस बात को जानते हैं कि हम जो भी इंफॉर्मेशन देते हैं वो ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन होती है सारी की सारी। व्यूज के लिए हम एक भी वीडियो नहीं बनाते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।